पकौड़े तो आपने बहुत ही खाए होंगे, वो भी गर्मा गर्म, लेकिन आज खाइए ठंडे पकौड़े, वो भी चटपटे पानी के साथ। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम नई और यूनिक रेसिपी जिसका नाम है पानी वाले पकौड़े। आप इसे चटपटे पानी की फुल्की भी कह सकते हैं और इस रेसिपी को देखने के बाद आप इसे तुरंत बनाएंगे क्योंकि ये बनती ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक कप बेसन। मैं यहाँ पे इसे बनाने के लिए आपको सारा मेजरमेंट एक कप बेसन का बता रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और साथ ही में हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। नमक हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब हम इसे एक मिक्सर की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसे अच्छी तरीके से घोल लेंगे। एक साथ हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना पड़े। और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि हमने इसे बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा घोल कर तैयार नहीं किया है, क्योंकि घोल को अगर आपने बहुत ज़्यादा गाढ़ा बना दिया तो जो आप इसके पकौड़े बनाएंगे तो वो अच्छी तरीके से फूल नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपको बिल्कुल इसी तरीके का घोल बनाकर तैयार करना है। बेसन अच्छी तरीके से फूल जाए तो इसे हम ढककर 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे और जब तक हमारा बेसन फूल रहा है तब तक हम बना लेते हैं पकौड़े का पानी। तो इस पानी को बनाने के लिए हम यहाँ पे बनाएंगे ग्रीन वाली चटनी। तो इस चटनी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है बहुत सारी हरी धनिया और इस धनिया को मैंने अच्छी तरीके से धोकर साफ करके लिया है। और जितना हमने इसमें हरा धनिया डाला था उसका आधा हम इसमें डालेंगे पुदीने के पत्ते, एक इंच हम इसमें डालेंगे अदरक का टुकड़ा। पानी को एकदम स्पाइसी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चार से पाँच हरी मिर्च। मिर्च यहाँ पे आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें जाएगा स्वाद के अनुसार नमक और हरे धनिए का एकदम हरापन बिल्कुल बरकरार रहे तो इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप फ्रिज का ठंडा पानी। आप यहाँ पे इस चटनी को पीसते समय एक से दो क्यूब बर्फ़ का इसमें डाल सकते हैं। पानी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे और जो चटनी जार में लगी हुई है उसे भी धोकर हम इसके अंदर डाल देंगे। चटपटे फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप इमली का पानी। आप यहाँ पे इमली की पानी की जगह पे एक कप इमली की खट्टी मीठी चटनी भी इसमें डाल सकते हैं। हरी चटनी और खट्टी मीठी इमली की चटनी का वीडियो मैंने अपने चैनल पर पहले से ही अपलोड किया हुआ है। इसका लिंक मैं अपने वीडियो के नीचे दे दूंगी, आप हमारे चैनल पर जाकर उसे देख सकते हैं। दो से तीन ग्लास हम इसमें डालेंगे फ्रिज का ठंडा ठंडा पानी। अगर आप चाहें तो इस पानी के अंदर बर्फ़ के क्यूब को भी डाल सकते हैं। इसे और भी ज़्यादा चटपटा फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर।
एक चम्मच भरकर इसमें जाएगा काला नमक। एक चम्मच भरकर हम इस पे डालेंगे अमचूर पाउडर। एकदम चटपटे फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ जलजीरा पाउडर। अगर आपके पास यहाँ पे जलजीरा पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह पे एक बड़ा चम्मच चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। जलजीरा पाउडर डालने से ये रेसिपी बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर होता है जलजीरे का। अगर आपके पास घर में कोई भी मसाला नहीं है तो आप हरे धनिए की चटनी को पीस कर और उसके अंदर इस जलजीरा को डालकर इस रेसिपी को आप बना सकते हैं, क्योंकि इसे डालने के बाद आपको किसी भी चीज़ को डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप अगर हींग खाना पसंद करते हैं तो इसमें आधा चम्मच हींग भी डाल दें, और अगर आप जलजीरा डाल रहे हैं तो जलजीरा में हींग ऐड होती है तो उससे भी काम चल जाता है। और थोड़े से हम इसमें डालेंगे पुदीने के पत्ते और इस तरीके से रिंग में काट कर हम इसमें डालेंगे प्याज। फ्लेवर को और भी ज़्यादा धमाकेदार बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक नींबू का रस। यहाँ पे हमने इस पानी में जितनी भी चीज़ें डाली हैं वो हमारी पेट और सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। एक मुट्ठी भरकर हम इसमें डालेंगे बूंदी। बूंदी डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल चटपटा पकौड़े वाला पानी बनकर तैयार हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे इसे ठंडे पानी में बनाया है। अगर आपका पानी ठंडा नहीं है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें। तो यहाँ पे हमने जो पकौड़ों का बैटर बनाया था उसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें इतना मिक्स करना है कि ये थोड़ा सा फूल जाए, ताकि जब हम इसके पकौड़े बनाएं तो वो फूले फूले बने। और अगर आप इसे फेंटने में इतनी मेहनत नहीं करना चाहते तो आप इसमें एक चुटकी बेकिंग सोडा डाल सकते हैं, जिससे कि आपके पकौड़े काफ़ी फूले फूले और जालीदार बनेंगे। थोड़ी देर अच्छे से फेंटने के बाद ये काफ़ी अच्छी तरीके से गाढ़ा हो जाता है। तो तेल भी हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म है, तो एक एक करके हम इस पकौड़ों को डाल देंगे और इस तरीके से इन पकौड़ों को पलट पलट कर हम इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो पकौड़े हमारे बिल्कुल गोल्डन हो चुके हैं, तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। और एक पकौड़े को मैं आपको काट कर दिखा देती हूँ कि कितना सॉफ्ट और जालीदार हमारा पकौड़ा बनकर तैयार हुआ है। और बाकी गरम-गरम पकौड़ों को हम इस चटपटे ठंडे पानी में डाल देंगे। पकौड़े आपके जितने अच्छी तरीके से फूलेंगे आपकी रेसिपी उतनी ही अच्छी बनकर तैयार होगी। पकौड़े डालने के बाद आप इसे 10 मिनट फ्रिज में रख दें। 10 मिनट के बाद आप इसे पानी वाले ठंडे ठंडे पकौड़ों को ठंडा ठंडा ही सर्व करें। इतनी टेस्टी रेसिपी है कि वीडियो देखने के बाद आप इसे तुरंत बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए इस ठंडे ठंडे पानी वाले पकौड़ों को सर्व भी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसे सर्व करने के लिए ट्रेडिशनल हांडी का यूज़ किया है। आप इसका असली स्वाद लेने के लिए इसे पत्तल वाले दोने में भी सर्व कर सकते हैं। अगर आप इसे थोड़े से वेस्टर्न तरीके से सर्व करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से इसे कांच के बाउल में सर्व करें, और नहीं तो आप इसे कुल्हड़ में इस तरीके से फुलके की तरह सर्व करें।
जैसे चाहें, जिस तरीके से चाहें उस तरीके से आप इसे सर्व कर सकते हैं। और इस पानी वाले पकोड़े को मैं आपको खाकर भी दिखाती हूँ। बहुत ही अमेजिंग बना है और काफ़ी टेस्टी और चटपटी रेसिपी है। तो इन त्योहारों पर आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बच्चे हो या बड़े, बहुत ही चटकारे लेकर खाएंगे इस रेसिपी को। तो इस तरीके से आप नई नई रेसिपी को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।